हेलो दोस्तों, इन्फोसिस के बाद हम लोग आज बात करेंगे एचसीएल के रिजल्ट के बारे में। अभी क्वार्टर वन के काफ़ी सारे रिजल्ट्स आपको देखने को मिलेंगे, तो most of the video results के ही होंगे। रिजल्ट्स को अच्छी तरह से समझिएगा ताकि आने वाले टाइम में इस कंपनी का फ्यूचर आप प्रेडिक्ट करना सीख सकते हो। रिजल्ट्स बहुत कुछ बता के जाते हैं, फिगर्स एंड नंबर्स बहुत कुछ आपको एक आइडिया दिए जाते हैं कि कंपनी का पास्ट, अभी चलने वाला टाइम और आने वाला टाइम किस तरह से होगा। आज हम लोग बात करेंगे एचसीएल के रिजल्ट्स के बारे में। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट, आपका बेयर, आपका स्वागत कर रहा हूं मेरे चैनल में जिसका नाम है दोस्तों इन्फो बेयर। तो दोस्तों मैं जैसे कि आप टाइटल में देख रहे हो, इंफोसिस के बाद जो है एचसीएल भी पिट चुका है पूरी तरीके से। अभी ये मैंने क्यों लिखा है ये, क्योंकि देखिए क्या है ना, क्वार्टर अगर आप देखोगे पिछले छह महीने से सब लोग हम लोग लॉकडाउन में हैं, हम लोग ही नहीं पूरी दुनिया जो है वो लॉकडाउन में, एक्सेप्ट ब्राजील। जी हाँ, ब्राजील में लॉकडाउन ना कभी लगा है ना मुझे लगता है वो लगाएंगे कभी। तो एक्सेप्ट ब्राजील यहाँ पे पूरी दुनिया में जो लॉकडाउन चल रहा है, जिसमें यूएस भी आता है, जिसमें इंडिया भी आता है, जिसमें और सारी कंट्रीज भी आती हैं। तो एचसीएल का जो लॉस, माफ कीजिएगा, जो इंफोसिस का लॉस हमने देखा था उसी को फॉलो कर रही है और एक कंपनी एचसीएल। इंफोसिस में इतना हमें लॉस देखने को नहीं मिला था, हार्डली टू परसेंट का लॉस था। तो अभी एचसीएल की बात करेंगे, एचसीएल का क्या सीन है। अभी दोस्तों ये जो कंपनी पिट रही है इसकी वजह से इनके प्राइजेस जो है, शेयर के प्राइजेस जो है वो अच्छी तरीके से डाइल्यूट हो रहे हैं। कुछ स्मार्ट लोग जो है वो इस डाइल्यूशन का जो है बेनिफिट उठा रहे हैं, वो फटाक से बेच देते हैं अपने शेयर और जब नीचे आके शेयर बॉटम बना लेता है तो वहां पे वो वापस से खरीद लेते हैं। अभी ये जो स्ट्रैटेजी है ना दोस्तों, ये बहुत स्मार्ट इन्वेस्टर्स के लिए होती है, क्योंकि कभी-कभी होता क्या है ना, आपको प्रेडिक्शन, आपका जो प्रेडिक्शन, आपका स्टडी बहुत अच्छा होना चाहिए। कभी-कभी आ, क्या एक एग्जांपल, मैं अपना खुद का एग्जांपल देता हूं आपको, बजाज फाइनेंस का। बजाज फाइनेंस जो है आपको पता होगा कुछ सत्रह सौ रुपये टच करके आया था। मैंने कुछ, मेरे पास जो था वो था दो हजार चार सौ के आसपास। तो काफी बार मेरे ख्याल से चार या पांच बार जो है वो शेयर ऊपर गया, फिर दो हजार गया, फिर उन्नीस सौ गया, फिर अठारह सौ गया, फिर तो सत्रह सौ चला गया एक बार। तो एक प्रेडिक्शन मेरे, मेरा गलत हो गया कि यार ये वापस से जा रहा है, मतलब काफी बार ये दो हजार चार सौ तीन सौ के आसपास आके वापस से चला जाता है। तो I thought कि why not to sell, तो मैंने दो हजार चार सौ पे सेल कर दिया शेयर को, तो शेयर चला गया दो हजार पाँच सौ पे। तो I was betting कि यार ये कभी वापस से आ जाएगा, आ, कब ये सत्रह सौ पे या अठारह सौ पे, एटलीस्ट दो हजार पे चला जाएगा। कुछ मेरे पास अप्रोक्स पंद्रह शेयर्स थे।
और तब से लेकर के दोस्तों शेयर जो है वो भाग ही रहा है और तीन हजार के आसपास जाके भी बैठ चुका है शेयर। तो वो एक गलती मैंने वहां पे कर दी जिसकी वजह से मुझे थोड़ा एक दो सौ रुपए का जो है वहां पे लॉस लेकर के जो है ना वो हायर प्राइस पे थोड़ा बाय करना पड़ा। तो ये हमें एक चीज जो है ना सिखा के जाता है कि क्या करना चाहिए एग्जैक्टली, हमें थोड़ा होल्ड करना चाहिए, थोड़ी स्ट्रैटेजीज अप्लाई करनी चाहिए, बट अच्छी तरह स्टडी करके। बात करते हैं HCL के बारे में, रिजल्ट्स के बारे में समझेंगे पूरी तरह से। देखिए HCL को है जो ना क्वार्टर वन यानी जो जून का क्वार्टर होता है उसमें कुछ लगभग दो हजार नौ सौ पच्चीस रुपए का जो है वो उनका रेवेन्यू हुआ है। अब परसेंटेज की बात करेंगे तो अप्रॉक्स 7.3 के आसपास का परसेंट है। जून क्वार्टर में जो लगभग इनकम हुई है वह 2925 करोड़, ये भी बहुत बड़ा फिगर है, बट जब HCL की बात आती है तो एक बड़ी कंपनी है, उसके लिए ये फिगर आप पकड़ के चलो करोड़ हटा दो, 2925 रुपीस के हिसाब से भी कैलकुलेट करोगे तो भी बहुत बड़ा फटका यहाँ पे पड़ा हुआ दिखता है। 7% प्रॉफिट लॉस दोस्तों बहुत बड़ी मार्जिन हो जाती है जब 7% की हम लोग बात करते हैं। कंपनी का प्रॉफिट जो आ, मार्च क्वार्टर में था वो लगभग था दो तीन हजार एक सौ चौपन रुपए का, और आप देखिए अभी दो हजार नौ सौ रुपए के आसपास का है, तो लगभग दो सौ, दो सौ ढाई सौ करोड़ का लॉस वहां पे देखने को मिल रहा है। अब ये आ, मैं कनेक्ट नहीं कर रहा हूं, बट शायद यहाँ पे जो एक छोटा सा सिनेरियो हुआ था, जो इनके चेयरमैन है शिव नदार, वो स्टेप डाउन हो गए थे और उनकी जो लड़की है रोशनी नदार मल्होत्रा, तो इन्होंने जो है वो as a chairman take over किया था, तो मे बी उसका इम्पैक्ट यहाँ पे शायद हो, हो गया होगा, I don't know. But ये वहां पे एक ऑप्शन बन सकता है क्योंकि जब मैनेजमेंट चेंज हो जाती है तो कंपनी का परफॉर्मेंस ऊपर नीचे होता ही होता है, ठीक है। ये एक पॉइंट आप अपने दिमाग में रख लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। रेवेन्यू की बात करेंगे ईयरली वाइज तो ना 4% का डाउन है, जो लगभग हुआ करता था 18,590 करोड़ का, वो आ चुका है 17,800 करोड़ पे, तो 4% का ड्रॉप हमें वैसे भी प्रीवियस क्वार्टर के हिसाब से देखने को मिल रहा है। अभी डॉलर रेवेन्यू की बात करेंगे, ये डॉलर रेवेन्यू जो होता है, जो इंटरनेशनल बिजनेस से हमें जो रेवेन्यू आता है उसे डॉलर रेवेन्यू बोला जाता है। तो डॉलर रेवेन्यू जो होगा वो था एक लगभग दो हजार पांच सौ तैंतालीस करोड़, माफ कीजिएगा मिलियन का, यहाँ पे डॉलर है तो मिलियन आएगा, और वो लगभग गिर के हो चुका है 2356 मिलियन का, तो यहाँ पे भी 7.4% का हमें फॉल देखने को मिल रहा है। अब बात करेंगे EBIT का, तो EBI is down by 5.7%, जो लगभग हुआ करता था 3880 करोड़ का, वो हो चुका है 3660 करोड़ का। तो यहाँ पे भी लगभग 20%, ये जो लगभग 5.7% का जो है फॉल देखने को मिला है। मार्जिन की भी बात करेंगे, प्रॉफिट मार्जिन की, तो 20.8 से लेकर 20.5 यानी क्वार्टर बाय क्वार्टर यहाँ पे लॉस हो रहा है।
कंपनी का सीसी यानी कंस्टेंट करेंसी जो होता है वो ग्रोथ आ रहा है 7.2 परसेंट डाउन, यानी हर जगह से कैलकुलेशन में आपको डाउन ही दिखेगा क्योंकि रेवेन्यू यहाँ पे डाइल्यूट हो चुका है। इस आ, सब सिनेरियो के चलते कंपनी ने भी जो है ना एक रेवेन्यू डिविडेंड डिक्लेयर किया हुआ है लगभग टू परसेंट का, माफ कीजिएगा रुपीज टू यानी दो रुपए पर शेयर पर इक्विटी शेयर का जो है डिविडेंड डिक्लेयर कर दिया। अभी इसका रिकॉर्ड डेट है दोस्तों 25 जुलाई, तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप जो है 25 जुलाई को या 25 जुलाई से जो भी एक्स डेट डिक्लेयर होगी 25 से पहले वाली, वहां पे खरीद सकते हो। और यह डिविडेंड जो होगा वो अगस्त सेवन को आपको दिया जाएगा, रिलीज होगा। तो जो लेना चाहते हैं वो डेट को याद रखें। अभी कंपनी का जो एक्सपेक्टेशंस है दोस्तों क्वार्टर बाय क्वार्टर ग्रोथ का वो लगभग है 1.5 से लेकर 2.5 परसेंट तक का। तो होपफुली कंपनी इसको जल्द से जल्द अचीव कर ले ताकि हमें भी ग्रोथ देखने को मिले। देखिए इंट्राडे की या फिर शॉर्ट टर्म की बात अगर करेंगे तो शेयर कहाँ कहीं पे एट एटी फाइव या सिक्स हंड्रेड पे अगर सस्टेन हो जाता है, एक स्टेबल हो जाता है, वहाँ पे एक सपोर्ट ले लेता है, तो आगे ये 700 750 तक ये शेयर जाने की कैपेसिटी रखता है। लेकिन अगर वो आ, जो सपोर्ट है वो अगर रेसिस्टेंस की तरह यूज करता है तो वहां से प्राइस अगर गिरता है तो प्राइस बहुत अच्छी तरीके से गिरेगा। अब सवाल आता है कि इस कंपनी में इन्वेस्ट करें या ना करें। देखिए कोई भी एच सी एल एक छोटी कंपनी नहीं है। आप टेक महिंद्रा, आप इंफोसिस, आप टी सी एस या आप एल एन टी टेक या आप एच सी एल, ये जो पांच छह कंपनीज हैं ना दोस्तों, ये जायंट है, तो आप इसमें बिल्कुल इन्वेस्ट कर सकते हो। लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करें। और मैं यह कहूंगा कि आप थोड़ा वेट करें, प्राइस को थोड़ा नीचे आने दें। अच्छे शेयर्स कम प्राइस में खरीदने होते हैं, हमारे गुरुजी बोलते हैं। तो उसी तरीके से बस भाई वही चीज करनी है कि जो गिरे बेटर हो उठा लो, जब चढ़े होल्ड करना है होल्ड कर दो या फिर बेच दो। ये था आज का वीडियो टीसी माफ कीजिएगा <laughs> एचसीएल के बारे में। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों, और बेल आइकन को जरूर क्लिक कीजिएगा। कमेंट्स बॉक्स आपके लिए खुले हैं, कुछ भी पूछना है बिल्कुल आप पूछ सकते हैं दोस्तों। हमेशा आंसर हर क्वेश्चन का हम लोग करते हैं, पूरी टीम बैठी हुई है। तो होप करेंगे आपको जिस तरीके से जितना बेटर हो सके हम लोग हेल्प कर सके। पैसे कमाने, सबको कमाने, सब मिलके कमाएंगे, ज्यादा कमाएंगे, पैसा बहुत है दुनिया में दोस्तों। तो कमाना है तो सब्सक्राइब कीजिएगा और टिप्स लेते रहिएगा, मार्केट अपडेट्स लेते रहिएगा। टिप्स का मतलब दोस्तों मार्केट अपडेट्स था, यहाँ पे यहाँ पे कोई भी टिप्स हम लोग नहीं देते, बिल्कुल भी नहीं। तो ये था आज का वीडियो दोस्तों, थैंक यू वेरी मच.